Hello everyone, welcome to Grilled Movies. Movie की स्टार्टिंग में एक कंस्ट्रक्शन साइट को दिखाया जाता है, जहां एक सक्सेसफुल कॉन्ट्रैक्टर क्लिंट अपने ऑफिस में एंटर करता है। वो एक बहुत ही अमीर और मेहनती इंसान है। ऑफिस में आकर वो अपनी वाइफ जोआना को कॉल करता है, जो बेहद खूबसूरत है। वो कहता है कि उसे बहुत दुख है क्योंकि उसकी वाइफ वीकेंड पर उससे दूर जा रही है, इसलिए वो उससे मिलने के लिए आज ऑफिस से जल्दी घर आएगा। लेकिन उसकी वाइफ इस बात से खुश होने की बजाय परेशान दिखती है। उसके बाद जोआना पार्सल लेने के लिए मेल बॉक्स की तरफ जाती है, जहां उनका डॉग ड्यूक उसे देखकर भौंकने लगता है। दूसरी ओर जब क्लिंट वापस अपने घर आ रहा था तो उसे रास्ते में ऑफिसर सैम रोकता है। वो उसे वीकेंड पर उसके साथ मछली पकड़ने जाने के लिए पूछता है। जवाब में क्लिंट कहता है कि वो इस वीकेंड फ्री है क्योंकि उसकी वाइफ बाहर जा रही है, तो वो ऑफिसर को हाँ बोल देता है। ऐसा लगता है कि वो दोनों अच्छे फ्रेंड्स हैं। उसके बाद क्लिंट घर पहुंचता है और अपने डॉग ड्यूक को बाहर निकालता है क्योंकि वो बहुत देर से बंद था और इसलिए जोआना पर भौंक रहा था। जोआना उसके घर आने से खुश नहीं होती और वो बहाना बनाती है कि उसे जल्दी जाना होगा क्योंकि उसकी डॉक्टर के साथ अपॉइंटमेंट है। क्लिंट उसे कहता है कि आज उसे अपने बिजनेस के बदले $2 मिलियन का ऑफर आया था, पर उसने उसे ठुकरा दिया। जोआना कहती है कि $2 मिलियन बहुत बड़ी अमाउंट है। क्लिंट कहता है कि अगर वो अपने बिजनेस को बेच देगा तो फिर क्या करेगा। जोआना गुस्से में कहती है कि वो अपने शहर वापस न्यूयॉर्क जा सकते थे। इस डिस्कशन से उनके बीच बहस शुरू हो जाती है। क्लिंट साफ कहता है कि वो न्यूयॉर्क से 2000 किलोमीटर दूर यहाँ अच्छी लाइफ जीने के लिए आया है। पर जोआना गुस्सा होकर कार में बैठकर वहां से निकल गई, जो कार क्लिंट ने ही उसे दी थी। उसके बाद क्लिंट सैम के साथ फिशिंग करने जाता है और उसके साथ अपनी परेशानियों को शेयर करता है। जब सैम ने पूछा कि उसके घर पर क्या चल रहा है तो क्लिंट जवाब देता है कि जोआना शहर की रहने वाली लड़की है और उसे यहाँ एडजस्ट होने में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है। इस बीच हमें पता चलता है कि जोआना का उसके डॉक्टर कार्टलैंड के साथ अफेयर चल रहा है। कार्टलैंड कहता है कि वो बेवर्ली हिल्स में अपना क्लिनिक ओपन करेगा और बहुत पैसा कमाएगा। वो जोआना को दुनिया की सारी खुशियां देना चाहता है। फिर वो एक पॉइजन की बोतल निकालता है और कहता है कि ये पॉइजन इतना खतरनाक है कि जो भी इस पॉइजन को लेगा उसकी हार्ट फेल होने से डेथ हो जाएगी। कार्टलैंड पॉइजन को क्लिंट को देने को कहता है ताकि उसके मरने के बाद उसकी सारी प्रॉपर्टी को बेचकर वो अमीर बन सके। जोआना भी उसकी इस बात को मान जाती है। घर वापस आने के बाद जोआना अपने पर्स में पॉइजन को ढूंढती है, पर बोतल से पॉइजन लीक होने लगा था तो उसने बोतल को एक बास्केट में छुपा दिया। उसके बाद क्लिंट घर आता है और अपनी वाइफ को खाना बनाते हुए देखकर वो काम करने के लिए वर्कशॉप में चला जाता है। वर्कशॉप से तेज आवाज आ रही होती है, जिससे परेशान होकर जोआना क्लिंट को पॉइजन देने का डिसीजन लेती है और वो वाइन के ग्लास में पॉइजन डाल देती है। तभी अचानक क्लिंट वहां आकर वाइन के दोनों गिलास उठा लेता है। इससे जोआना को पता नहीं चलता कि कौन से गिलास में पॉइजन था। इसके बाद क्लिंट उसे चीयर्स करने को कहता है, पर अनफॉर्चुनेटली वो उसी गिलास से वाइन पीता है जिसमें पॉइजन था। जहर की वजह से उसकी चेस्ट में बहुत ज्यादा पेन होने लगता है और वो नीचे गिर जाता है। वो जोआना को हेल्प करने के लिए पुकारता है, पर जोआना कहती है कि उसे मर जाना चाहिए।
उसके मरने के बाद जोआना अपने बॉयफ्रेंड कार्टलैंड को कॉल करती है ये बताने के लिए कि उसने अपना काम कर दिया है। फिर डॉक्टर कार्टलैंड और ऑफिसर सैम मौका वारदात पर पहुंचते हैं। सैम दुखी है क्योंकि उसे यकीन नहीं होता कि उसका फ्रेंड हार्ट अटैक से मर सकता है। नीचे फ्लोर पर पॉइजन की खाली बोतल पड़ी हुई थी, जिस पर सैम कदम रखने ही वाला था कि तभी वो रुक जाता है। वो डॉक्टर कार्टलैंड से पूछता है कि क्या उन्हें डेड बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेजना चाहिए। इस पर डॉक्टर कहता है कि इसकी कोई जरूरत नहीं है। इसके बाद मुर्दा घर का सीन दिखाया जाता है जहां पर क्लिंट की डेड बॉडी को लाया गया है। अगली सुबह डेड बॉडी को फ्यूनरल के लिए बाहर निकाला जाता है और कोरोनर्स डेड बॉडी को अंतिम संस्कार के लिए तैयार करने लगते हैं। तभी कार्टलैंड मुर्दाघर के ओनर को फोन करके कहता है कि जोआना चाहती है कि क्लिंट का फ्यूनरल जल्द से जल्द और कम पैसों में हो। जब कोरोनर्स क्लिंट की बॉडी को काटने ही वाले थे तभी उनका ओनर आके उन्हें रोक देता है। वो कहता है कि इसकी कोई जरूरत नहीं है क्योंकि क्लिंट की वाइफ चाहती है कि उसका फ्यूनरल कम पैसों में हो। तब वो क्लिंट की बॉडी को एक सस्ते और कमजोर ताबूत में डाल देते हैं। फिर फ्यूनरल के दौरान जब जोआना क्लिंट की बॉडी के पास जाती है तो ड्यूक उस पर भौंकने लगता है। जोआना रोने का नाटक करती है ताकि किसी को उस पर शक ना हो। इसके बाद जोआना रात में कार्टलैंड के साथ बाथटब में होती है। वो दोनों ड्रिंक लेते हैं और क्लिंट की मौत का मजाक उड़ाते हैं। फिर रात को तेज तूफान आता है और ड्यूक अपने ओनर को बुलाने के लिए लगातार भौंकता रहता है। इससे परेशान होकर जोआना एक शॉटगन लेकर उसे मारने के लिए बाहर आ जाती है। वो गोली चलाकर लोग तोड़ देती है, पर इससे पहले वो ड्यूक को शूट करती वो वहां से भाग जाता है और शमशान घाट में जाकर क्लिंट की कब्र के सामने बैठ जाता है। हैरानी की बात यह होती है कि कब्र के अंदर क्लिंट अभी भी जिंदा था। पॉइजन का असर कम होने की वजह से उसे होश आ जाता है। वो खुद को ताबूत में देखकर पैनिक हो जाता है और उसे समझ नहीं आता कि वो कहाँ पर है। फिर क्लिंट ताबूत पर पंच करने लगता है क्योंकि जोआना ने उसे सस्ते ताबूत में दफनाया था, तो क्लिंट के पंच से वो ताबूत टूट जाता है और क्लिंट कब्र से बाहर निकलने में कामयाब हो जाता है। बाहर आने के बाद उसे अपना डॉग ड्यूक दिखता है जो वहीं पर बैठा हुआ था। क्लिंट किसी तरह अपने घर तक पहुंचता है, पर वो इतना कमजोर था कि ठीक से चल भी नहीं पा रहा था। घर की साइड से गुजरते हुए उसे अपनी वाइफ कार्टलैंड को किस करते हुए नजर आती है और वो सारा खेल समझ जाता है। वो कार्टलैंड के जाने का इंतजार करता है और फिर खिड़की तोड़कर बेसमेंट में अंदर चला जाता है। क्लिंट ऊपर जाने की कोशिश करता है पर वो बहुत कमजोर हो चुका था और सीढ़ियों से नीचे गिर जाता है, इसलिए वो पूरी रात वहीं गुजारने का डिसीजन लेता है। अगले दिन जोआना क्लिंट के लॉयर से मिलती है जो उसे क्लिंट की प्रॉपर्टी और बैंक अकाउंट के बारे में इंफॉर्मेशन देता है। जोआना लॉयर से कहती है कि वो कंपनी को $2 मिलियन में बेचना चाहती है और ये करने के लिए वो उसे 48 घंटों का समय देती है। उधर बेसमेंट में क्लिंट की नींद खुलती है और वो किसी तरह ऊपर चला जाता है। पहले वो किचन में जाकर पानी पीता है और उसके बाद फ्रिज से कुछ खाने के लिए निकालता है क्योंकि उसे बहुत तेज भूख लगी थी। जब वो खाना खा रहा था तो उसे जोआना कार में घर की तरफ आती हुई दिखाई देती है, तो वो बंदूक उठाने के लिए बेसमेंट में चला जाता है। हड़बड़ी में उससे गोलियां नीचे गिर जाती है, जिसे लेने के लिए उसे भी नीचे जाना पड़ा। फिर वो गन को लोड करता है और जोआना को मारने के लिए ऊपर चला जाता है, पर तभी डोरबेल बजती है और वहां पर ऑफिसर सैम आता है।
दरअसल वो चेक करने आया था कि यहाँ पर सब ठीक है या नहीं। वो कहता है कि क्लिंट ने इस घर को अपने हाथों से बनाया था और वो इसे ना बेचे। इसके जवाब में जोआना कहती है कि क्लिंट के जाने के बाद उसे ये घर छोटा लगने लगा है और साथ में उसका यहाँ मन भी नहीं लग रहा। फिर सैम वहां से चला जाता है और उसके जाते ही डॉक्टर कार्टलैंड वहां पहुंचता है। जोआना कार्टलैंड से कहती है कि उन्हें यहां से आज रात ही चले जाना चाहिए क्योंकि ऑफिसर सैम उससे बहुत पूछताछ कर रहा था। कार्टलैंड कहता है कि उन्हें कल तक और रुकना होगा क्योंकि कंपनी बेचने से जो पैसा आने वाला है वो कल आएगा। फिर वो दोनों बातें करने लगते हैं और बातों ही बातों में बताते हैं कि कैसे जोआना के पेट में क्लिंट का बच्चा था, पर उन्होंने उसे एबॉर्शन करके गिरा दिया था ताकि जोआना को क्लिंट के साथ ना रहना पड़े। उनकी ये सब बातें क्लिंट सुन लेता है और उसे बहुत ज्यादा दुख होता है। अब वो बंदूक से गोलियां निकाल कर फेंक देता है क्योंकि वो उन्हें आसान मौत नहीं देना चाहता। रात को जब जोआना सो रही थी, क्लिंट रूम से सीजर उठा लेता है। वो अपने जख्म साफ करता है और अपने हाथों पर बैंडेज लगाता है। अगले दिन कुछ लोग पैसों से भरा ब्रीफकेस लेकर वहां आते हैं क्योंकि जोआना ने कंपनी बेचने की जो डील की थी वो अब पूरी हो चुकी थी। इतना सारा पैसा एक साथ देखकर जोआना खुशी के मारे पागल हो जाती है। इस दौरान ऑफिसर सैम क्लिंट की कब्र पर जाता है। वो देखता है कि कब्र को खोदा गया है और क्लिंट की बॉडी भी मिसिंग है। सैम ताबूत को उसके घर भेजने को कहता है और जब तक इन्वेस्टिगेशन पूरी नहीं हो जाती सबको अपना मुंह बंद रखने को कहता है। उधर क्लिंट के घर जोआना पैसा मिलने की वजह से बहुत खुश थी, लेकिन बाथरूम में हर जगह मिट्टी देखकर वो शौक हो जाती है। वो कार्टलैंड को कॉल करती है पर वो उसकी कॉल नहीं उठाता। फिर जोआना वॉइस मैसेज छोड़ती है ये कहते हुए कि उसके घर में कोई घुस गया है। उसके बाद जोआना बेसमेंट की तरफ जाती है, तभी उसका सामना ड्यूक से होता है जो उस पर भौंकने लगता है। वो धीरे से पीछे हटती है और उसे मारने के लिए शॉटगन उठा लेती है, लेकिन इससे पहले वो ड्यूक को शूट करती, क्लिंट एक मास्क पहनकर उसके सामने आता है, जिससे डरकर वो बेसमेंट में गिर जाती है और बेहोश हो जाती है। क्लिंट उसे बेसमेंट में बंद कर देता है और बेसमेंट की सभी विंडोज को सील कर देता है। दूसरी ओर कार्टलैंड एक फिश से पॉइजन निकाल रहा था। फिर वो अपने फोन के वॉइसमेल को चेक करता है। उसे पता चलता है कि उसका लैंडलॉर्ड उसे घर से बाहर निकालने के लिए आ रहा है क्योंकि उसने पिछले 6 महीनों से रेंट नहीं दिया था। जोआना के घर पहुंचने के बाद कार्टलैंड इंजेक्शन बाहर निकालता है और जोर जोर से जोआना का नाम पुकारता है। कुछ देर बाद जोआना को होश आता है। वो सोचती है कि कार्टलैंड ने उसे बेसमेंट में कैद किया है और वो सीढ़ियों के पीछे छुप जाती है। जैसे ही कार्टलैंड नीचे आता है, जोआना एक रोड से उस पर हमला कर देती है, जिससे कार्टलैंड के हाथ से इंजेक्शन नीचे गिर जाता है। फिर जोआना पैसों का ब्रीफकेस लेकर ऊपर जाने लगती है कि तभी क्लिंट वहां आकर डोर बंद कर देता है। इसके बाद क्लिंट घर में बहुत सारी वुड्स इकट्ठा करना शुरू करता है। इसी बीच कार्टलैंड को होश आ जाता है। जोआना उससे माफी मांगती है और कहती है कि किसी ने उन्हें घर के अंदर कैद कर दिया है। वहां से निकलने के लिए कार्टलैंड दरवाजे पर शूट करता है, पर क्लिंट ने पहले ही सभी बुलेट्स को खराब कर दिया था। फिर कार्टलैंड विंडो तोड़कर बाहर निकलने की कोशिश करता है, पर वहां पर ड्यूक होता है जो उन्हें पीछे हटने पर मजबूर कर देता है। क्लिंट अपने घर को मॉडिफाई करना शुरू करता है और वो जोआना और उसकी एक फोटो को बीच से काट देता है।
अगले दिन जब जोआना की आंख खुलती है तो कार्टलैंड उसे बताता है कि वो यहाँ पर 8 घंटों से फंसे हुए हैं और ये भी कहता है कि उन्हें यहाँ ऑफिसर सैम ने बंद किया है क्योंकि वो उनके पैसों को हड़पना चाहता है। पर तभी जोआना को ड्रॉर के नीचे पॉइजन का इंजेक्शन लेता है। वो समझ जाती है कि कार्टलैंड उसे मारने के लिए इसे अपने साथ लेकर आया था। वो इंजेक्शन छुपाकर कार्टलैंड से कहती है कि अगर वो उससे सच्चा प्यार करता है तो वो सारे पैसों को जला देगा। कार्टलैंड ऐसा करने से मना कर देता है और कहता है कि वो उसके साथ कभी कोई क्लिनिक नहीं खोलने वाला था। गुस्सा होकर जोआना उस पर हमला कर देती है, लेकिन कार्टलैंड उसे नीचे गिरा देता है और इंजेक्शन उठा लेता है। फिर वो इंजेक्शन से जोआना को मारने ही वाला था कि तभी बेसमेंट का दरवाजा खुलता है। वो सोचते हैं कि उन्हें इंजेक्शन को एक दूसरे पर वेस्ट नहीं करना चाहिए और ऊपर की तरफ जाने लगते हैं। ऊपर वो देखते हैं कि पूरे घर को वुड से मॉडिफाई किया गया है। बाहर निकलने की कोशिश में वो एक मेज यानी कि भूलभुलैया जैसे रास्ते से जाते हैं। दूसरी ओर ऑफिसर सैम अपने दोस्त क्लिंट की मौत नहीं भुला पा रहा था। वो ताबूत को दोबारा से चेक करता है, जिससे पता चलता है कि इसे अंदर से ही तोड़ा गया है। टेस्ट करने के लिए वो खुद भी इस पर पंच करता है, जिससे ताबूत आसानी से टूट जाता है। उधर क्लिंट के घर जोआना और कार्टलैंड के बीच इस बात पर बहस हो जाती है कि उन्होंने जो किया वो गलत था, पर तभी उनके बीच एक दीवार आ जाती है जिससे दोनों अलग हो जाते हैं। फिर रास्ते के एंड पर कार्टलैंड को एक शैडो दिखती है। उसे लगता है कि वो सैम है और वो उसे सारे पैसे ले जाने को कहता है, लेकिन तभी क्लिंट अपना चेहरा दिखाता है, जिससे डरकर कार्टलैंड नीचे गिर जाता है और इंजेक्शन उसके पेट में घुस जाता है। कुछ देर बाद जोआना क्लिंट और एक विंडो के बीच में फंस जाती है। फिर वो उस विंडो में घुस जाती है जिसमें आगे जाने का कोई भी रास्ता नहीं होता। क्लिंट उसे वहीं कैद कर देता है और फिर उसे अपना चेहरा दिखाता है। वो अपने बच्चे के बारे में पूछता है जिसे जोआना ने एबॉर्शन से गिरा दिया था। उसके बाद वो कार्टलैंड की बॉडी और पैसों के ब्रीफकेस को भी कॉफिन में फेंक देता है और इसे पूरी तरह से बंद कर देता है। अगले सीन में क्लिंट अपने पूरे घर में पेट्रोल छिड़क कर आग लगा देता है और उस कॉफिन को लेकर वहां से निकल जाता है जिसमें जोआना के साथ कार्टलैंड की बॉडी थी। कुछ देर बाद पुलिस क्लिंट के घर पहुंचती है, पर उन्हें वहां किसी की भी लाश नहीं मिलती। बाद में सैम क्लिंट की कब्र पर जाता है और उसे वहां एक अजनबी मिलता है। वो थोड़ी बातें करते हैं। जब उसे पता चलता है कि वो उसका दोस्त क्लिंट ही है, सैम कहता है कि वो उसे नहीं जानता और उसे वहां से हमेशा के लिए जाने को कहता है। ये सब बात समझकर क्लिंट चुपचाप वहां से चला जाता है। मूवी खत्म होने से पहले हमें पता चलता है कि जोआना अभी भी जिंदा है और वो उसी जगह पर दफन है जहां पर क्लिंट को दफनाया गया था। वो जोर जोर से मदद के लिए चिल्ला रही है। इसी के साथ ये कहानी यहीं पर समाप्त हो जाती है। ऐसी ही और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।